मुझे बहुत मज़ा आ रहा है इनके घर आके आज ना सारा दिन मौसम खराब था तो हम सोच रहे थे क्या ही करेंगे अभी फिस्टेट निकल गी हम फिस्टेट काएंगे तो मानते कि अगर इस दिशा से बारिस आती है तो होती है अगर यहां से आती तो यहां से नहीं होती है तो अभी फिलाला हम एक इचाता लेके आए हैं और बारी रुखने का वेट करेंगे शायर रुकेगी नी तो एक खुब शुरस से दिन के शुरुवात हो चुकी है और आज का व्लॉग स्टार्ट कर रही हूं मैं अपने गाउं और अपने खेतों में यानि कि जो हमारी सार है यहां हम अटर तोने के हैं और पीछे आप देख सकते हैं सेयो के पेड हैं तो आज के वीडियो की भी स् तो ऐसा कोई सीन है पर कोईनी में सेयर करूंगी आज है संडे और हम तोड़ने गए हैं मटर तोड़ने गए हैं और अभी फिलाल मौसम बहुत अच्छा हो रहा लेकिन दस बज़े से बारिस बताई है वेदर फॉरकास्ट में तो देखते हैं बारिस होती है कि नहीं होती है बस सुबह सुबह आ रखे है धूब और लोग लगे हैं अपने अपने काम धन्दे में तो चलिए हम भी अपने खेत पर मटर तोड़ते हैं आजाओ आजाओ एदको छोटे छोटे बच्चे ओ मयंक भी ला रहा है गहास और मयंका ददा भी लेके आ रहा है पहाड के बच्चे ऐसे काम करते हैं और यहां पर ददा लोग तोड़े हैं और दीदी लोग मटर तो बोल रहे हैं कि मटर मत तोड़ और ब्लॉग बना और य हेलो गुड मॉर्निंग कब गए खेप में कब गए अच्छा इस पर मटर की घासु हाँ अच्छा हेलो मयंग कैसे हूँ बढ़िया हाँ गुड मॉर्निंग अच्छा यह है पाहड के महनती बच्चे तो आज हम वीडियो कम सूट कर रहे हैं और मटर ज्यादा तोड़ है क्योंकि बारा वज़े से मुझे लग रहा बारीस भी हो सकती है मौसम ऐसी हो रहा है तो हम आज चाय लेके तो नहीं आया थे लेकिन हमें नीचे वाले खेत वालों ने दी है चाय तो हम चाय पी रहे हैं प मौसम में हम आराहाम से काम कर सकते हैं तो यहां तक हमने भशक तोड़ दी है आगे को तोड़ेंगे एसे बढ़िया करके आज तो अच्छी लिए साहिं रहे हूँ और हमने पीछे भर दिया है वह फिर आप की फिज भीज मी आप्डेट देते रहेंगे अपनी तो जैसी हमने दो कट्टे मटर तोड़ी दो भी नी तोड़कि एक पूरा और एक आधा तोड़ा है तो वैसी बारिस आगई में दिखाती आपको वो देखो मुक्तेशवर से किती तेज वाली बारिस आ रही है तो अभी फिलाल हम एक इचाता लेके आए हैं और बारिस रुखने का वेट करें शायर रुकेगी नहीं तो देखते हैं आज तो बहुत बारिस बताई है लेगें थोड़ी देर हम वेट कर रहे हैं कि बारिस रुख जाए औ लोग भागने लगे वो पेटी वगर लेके क्योंकि उनकी उनका घंजिक है ना हमारा नहीं है तो हम थोड़े बारिस उगने का इंतिजार करेंगे और फिर तोड़ेंगे मटर तो देखिए जी मुक्तेशवर के उस टॉप से आगई है बारिस और बादल भी वहीं पर तेज जो हो रखें तो मानते कि अगर इस दिशा से बारिस आती है तो होती होती है अगर यहां से आती तो यहां से नहीं होती है यहां थोड़ा खुला है ना यहां को तेज बारिस हो रही है तो यहां वाली बारिस पक्का आती है वहां तेज हो गई बारिस देखो कितने ही तेज तो इसलिए हम कट्टे को लेके जा रहें उथर तो कट्टा रखेंगे आज़ा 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 तो बारिस के बाद कुछ ऐसा ना जा रहे है पाहड़ों का फिलाल बारिस थम चुकिया लेकिन अभी भी लगनी रहे कि बारिस रुकेगी क्योंकि आज पूरी 90 परसेंट बारि तो बारिस के बाद कुछ ऐसा नजा रहे है और हम घार आए हमने खाना भना खाया तो घहर आते है गंगादी और पूजेपी आ गए थे और पूजेओं को हमने बना रखाया कुमावणी लूक में और एक दम इसन्दर लग रहे हैं तो तो हिमांचली को कुमावणी कल्चर तो हमने इसको गुलोबन नथ और मांग्ति का पहना दिया है पर हो किया रहा है नथ नाक म गई नहीं है अटका रखिया पर लग सुन्दर ही है देखो बहुत सुन्दर लगी है तो अब बट मज़ा रहा है इनके खरा के आज ना सारह तें मौसम खराब था तो हम सोच रहे थे क्या ही करेंगे अभी फिस्टर निकल गी है फिस्टर काएंगे तो अभी नहीं ना मुझे अपना ट्रेडिशनल जो भी यहां की जिल्री है वो दिया है इसको गर बोलते दी ग्लोबन और यह मतलब की गलोबन बोलते ना और यहां की कुमावनी नथ जो मुझे बहुत फोटो टो ले लिया है और बारिश भी बंध हो गया और बारिश के बाद देखो मौसम पहाड़ का पूरा कुहरा कुहरा नीचे आगे ना और हम भी खेट से इतना भीग चुके थे मता हथ से ज्यादा ही भीग गे थे हम भी तो फिलाल अब हम पी ले रहे हैं चाए इसका फ चाए बढ़िया वाली तो आप लोग देख सकते हैं मौसम तो बारिश तो रुख चुकी है लेकिन मौसम एकदब मस्त हो गया है और अभी हमने चाए भाई पी ली थी उसके बाद क्या हुआ ना लाइट आते जाते रह रही है मतलब लाइट ही नहीं है मेरे फोन में बैटर लोग चले गे उनको भी विदा कर दिया है तो फिर उसके बाद चाए भाई पी हमने सामी हो गई है बस थोड़ा सा बैटरी बची थी मेरे फोन में तो मैं सोच रहो कि आज की वीडियो को भी है एंड कर देंगे संडे था और पूरा दिन घर में ही ऐसे लग जाता है कभी ख साथी की सिरीज भी जरूर दिखाएंगे तो आज की वीडियो को हमें ही पहिन करते हैं मिलते हैं जल्द ही आपको नए व्लोग के साथ तब तक के लिए बाई बाई